नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का online Adda for study YouTube channel पर। इस वीडियो में हम बात करें कई बड़ी और लेटेस्ट अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है चुनावी आचार संहिता के बारे में। साथ ही साथ अगर बात की जाए मार्च से लेकर जून तक होने वाली सभी भर्ती परीक्षाओं के बारे में, इसके अलावा TGT PGT EXAM, इसके साथ ही साथ नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती को लेकर, साथ ही हम बात करेंगे छः महीने तक नई भर्तियों के विज्ञापन पर रोक के बारे में। डिटेल में बात करें उससे पहले आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लें और वीडियो को लाइक कर दें, जिससे कि आपको रियल ऑथेंटिक जानकारी online Adda for study YouTube channel से मिलती रहे। आगे बढ़ने से पहले हम बात करें UPSSSSC VPO की बेस्ट बुक के बारे में जो कि चक्षु प्रकाशन की है। अगर आपका भी सपना है कि इस बार आप ग्राम पंचायत अधिकारी बने तो ये बुक आपके पास होनी चाहिए। उसकी सबसे बड़ी वजह है कि 100% आपके अकॉर्डिंग टू सिलेबस इसको तैयार किया गया है। 25 से ज़्यादा आपको प्रैक्टिस सेट देखने के लिए मिलते हैं, प्लस आपको 2450 से ज़्यादा बहुविकल्पीय क्वेश्चन भी। साथ ही साथ जो भी क्वेश्चन आपको दिए जा रहे हैं वो सभी मोस्ट एक्सपेक्टेड हैं आपकी परीक्षा में आने के लिए, जैसा कि आप लोग अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। साथ ही साथ सभी क्वेश्चन की आपको सटीक उत्तरमाला और उस उत्तरमाला के साथ सभी उत्तर का व्याख्यात्मक हल भी दिया जाता है। इस बुक के साथ अगर आप प्रिपरेशन करते हैं तो आपके सिलेक्शन के जो चांसेस हैं 100% हैं। तो इस बुक को परचेस करने के लिए मैंने आपको लिंक AMAZON और FLIPKART के दोनों को वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप चाहें तो वहां से परचेस कर सकते हैं, या फिर अगर आप इस बुक को परचेस करना चाहते हैं अपने नज़दीकी स्टोर से तो किसी भी नज़दीकी स्टोर से जाकर भी ले सकते हैं। अधिक जानकारी के लिए लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन में है, अभी परचेस करें बेस्ट प्रिपरेशन के लिए। शुरुआत करते हैं सबसे पहली अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है चुनाव और चुनावी आचार संहिता के बारे में। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि किसी भी राज्य के अंदर या फिर किसी भी राज्य के अगर बात की जाए किसी भी सरकार के माध्यम से अपनी तय तारीखों पर भर्ती परीक्षाओं के विज्ञापन निकाले जाएं या ना निकाले जाएं, या भर्तियों के विज्ञापन आए या ना आए, कोई फर्क नहीं पड़ता। चाहे पाँच साल तक कोई भर्ती ना हो तब भी कोई फर्क नहीं पड़ता। लेकिन चुनाव एक ऐसी चीज़ है, अगर दो दिन के लिए भी चुनाव कहीं ना कहीं बदल जाए या फिर चेंज हो जाए तो मामले सुप्रीम कोर्ट तक चले जाते हैं और सुप्रीम कोर्ट भी आधी रात को खोलकर इन मामलों पे अपने फैसले दे देती है। अब आप कहेंगे कि चुनाव और भर्तियों में थोड़ा अंतर है, क्योंकि चुनाव सरकार अपने फ़ायदे के लिए कराती है और भर्तियां उनके फ़ायदे के लिए कुछ होता नहीं है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि भर्तियां कभी कराई ना जाएं। अब एक बार फिर से अगर बात की जाए चुनाव और चुनावी आचार संहिता के बारे में, क्योंकि चुनाव से ज़्यादा महत्वपूर्ण है चुनाव की आचार संहिता। जब से ये लागू हो जाती है उसके बाद से ना तो किसी परीक्षा का आयोजन हो सकता है, अगर चुनाव आयोग परमिशन ना दे तो परीक्षा हो ही नहीं सकती है। और दूसरी तरफ अगर बात की जाए नई भर्तियों के विज्ञापन के बारे में तो उसको भी भूल जाइए, क्योंकि सरकार तो वैसे ही भर्ती नहीं निकालती और चुनाव के समय तो क्या ही निकालेगी, क्योंकि आचार संहिता में कोई भी नई भर्ती विज्ञापन या प्रमोशन से संबंधित जो आदेश हैं वो नहीं दिए जाते हैं और जो प्रोसेस जहाँ पे होता है वहीं पर रुक जाता है। अगर किसी विशेष परिस्थिति के अंदर सरकार चाहे तो चुनाव आयोग से परमिशन लेके ऐसा कर सकती है, लेकिन ये बिल्कुल ना के बराबर है। चलिए मुद्दे पे आते हैं। मुद्दा ये है कि 15 तारीख से चुनावी आचार संहिता के साथ साथ मार्च से लेकर जून में होने वाली सभी परीक्षाओं के स्थगित के बारे में, क्योंकि उत्तर प्रदेश के अंदर कई ऐसी परीक्षाएँ हैं, इसके अलावा अलग-अलग राज्यों के अंदर भी बहुत सारी ऐसी परीक्षाएँ हैं जिनको यहाँ पर मार्च से लेकर अप्रैल, मई और जून के बीच में आयोजित किया जाएगा। इन सभी परीक्षाओं को स्थगित करके इनकी जो नई तारीखें हैं वो जल्दी आप सभी के सामने आने वाली हैं, क्योंकि अब लगने वाली है चुनावी आचार संहिता। क्योंकि हाल ही में मिली जानकारी के अनुसार जो नोटिफिकेशन जारी किया था चुनाव आयोग ने, उसके अनुसार उन्होंने बताया था कि 16 अप्रैल का पोल डे देखने के लिए मिलेगा और चुनाव आयोग के माध्यम से स्टार्टिंग की तारीख और एंड की तारीख को लेकर प्लानिंग की जा रही है जो भी वहाँ के उच्च अधिकारी हैं। और इसको लेकर अब सूत्रों के माध्यम से जानकारी आनी शुरू हो गई है कि आने वाली 15 मार्च के बाद कभी भी चुनावी आचार संहिता लग सकती है, यानी कि चुनाव आयोग के माध्यम से चुनावों की घोषणा की जा सकती है 15 मार्च के बाद से। और अगर एक बार 15 तारीख के बाद चुनाव की घोषणा हुई तो निश्चित तौर पे उसके बाद उसी समय से आचार संहिता लग जाएगी और फिर जितनी भी परीक्षाएँ मार्च से लेकर जून में होने वाली हैं उन सभी को स्थगित करना पड़ेगा, जिसमें उत्तर प्रदेश राज्य की होने वाली सभी परीक्षाएँ सम्मिलित हो जाती हैं। इसके अलावा अगर बात कर ली जाए कुछ ऐसी भर्तियों के बारे में भी जो कि यूपीपीएससी के माध्यम से होती हैं, उनको भी स्थगित किया जा सकता है। हालाँकि यूपीपीएससी चाहे तो इसको लेकर करवा सकता है, लेकिन परीक्षा कराना थोड़ा सा मुश्किल होगा, इसलिए उनको स्थगित करना पड़ेगा। अगर हम बात कर लें इन परीक्षाओं के अलावा नई भर्तियों के विज्ञापन के बारे में, और एक ऐसी परीक्षा जिसको लेकर अभ्यर्थी काफ़ी लंबे समय से इंतजार कर रहे हैं, यानी कि TGT PGT को लेकर, तो TGT PGT भर्ती को लेकर सीधे तौर पे कहीं ना कहीं जो प्रोसेस डिपेंड करेगा वो नए शिक्षा सेवा चयन आयोग के ऊपर होगा। जैसा कि समाचार पत्रों के माध्यम से बताया भी गया है कि TGT PGT को लेकर जो नया आयोग है वो फरवरी के अंदर पूरे तरीके से प्रभावी हो जाएगा। अब डिपेंड करेगा कि क्या वो फरवरी के अंदर TGT PGT को लेकर कोई काम करेंगे या नहीं। अगर फरवरी में शुरू हो भी जाता है काम तो निश्चित तौर पे चुनावी आचार संहिता से पहले परीक्षा कराना टेढ़ी खीर साबित होगी। लेकिन अभी कुछ कह पाना संभव नहीं है, क्योंकि जब तक आयोग बना नहीं है उससे पहले क्या ही कह सकते हैं। सब कुछ डिपेंड करता है नए शिक्षा सेवा चयन आयोग के बनने पर और उसके बाद में उनके अध्यक्ष और सदस्यों के ऊपर कि वो कितना समय लेते हैं TGT PGT परीक्षा कराने के लिए। लेकिन इसी के अलावा उत्तर प्रदेश के अंदर आने वाली नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती को लेकर भी काफ़ी लंबे समय से अभ्यर्थी इंतजार कर रहे हैं और ऐसे में इसका जो इंतजार है वो लगता ये है कि ये वाला चुनावी साल भी कहीं ना कहीं ऐसे ही ना चला जाए।
क्योंकि एक तरफ ना तो आयोग बना है और ना ही सरकार की कोई मंशा, क्योंकि पिछली बार तो सरकार ने कम से कम सत्रह हज़ार पदों पर अनाउंसमेंट भी की थी और इस बार तो सरकार ही मौन है। और पिछली बार अभ्यर्थी धरना प्रदर्शन कर रहे थे, इस बार तो अभ्यर्थी भी चुप हैं। उसकी सबसे बड़ी वजह है बीएड बीटीसी दोनों का बाहर हो जाना, माफ़ कीजिए बीएड का बाहर हो जाना और बीटीसी धरना प्रदर्शन या फिर इस प्रकार के मुद्दों को लेकर चुप बैठ जाना, क्योंकि वो भी जानते हैं कि जब तक आयोग बनेगा नहीं तब तक भर्ती आना तो दूर की बात है। तो ऐसे में उत्तर प्रदेश के अंदर TGT PGT परीक्षा कराना नई शिक्षा सेवा आयोग पर डिपेंड करेगा। तो नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती का जो विज्ञापन होगा वो सीधे तौर पर सरकार की मंशा पर डिपेंड करता है। अगर वो चाहे तो पुलिस भर्ती को लेकर विज्ञापन कभी भी जारी कर सकते हैं, जैसे कि उन्होंने जारी किया। लेकिन अभी उनकी सीधी जो मंशा है वो भर्ती के बजाय चुनाव की है। इसी वजह से शिक्षक भर्ती को लेकर कोई भी अपडेट नहीं निकल पा रही है। बाकी अगर बात की जाए नई भर्तियों के बारे में, तो जैसा कि आप जानते हैं जैसी चुनावी आचार संहिता लगती है छः महीने तक नई भर्तियों के विज्ञापनों पर सीधे तौर पर रोक लग जाएगी। यानी कि अगर चुनावी आचार संहिता से पहले विज्ञापन नहीं आता है किसी भी शिक्षक भर्ती का, तो उसके बाद में जो भी भर्तियां आनी होंगी वो फिर आपको चुनाव के बाद ही देखने के लिए मिलेंगी। यानी कि उत्तर प्रदेश की नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती को लेकर भी संकट के बादल हैं। साथ ही साथ अगर बात कर ली जाए UPSSSC VPO exam के बारे में, बहुत सारे अभ्यर्थी पूछ रहे थे कि ये परीक्षा चुनाव से पहले होगी या चुनाव के बाद, तो ये चीज़ें डिपेंड करती हैं आयोग के ऊपर कि किस तरीके से इसको करवाया जाएगा। लेकिन अभी के लिए आप लोग अपनी तैयारी करते रहें, क्योंकि उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के माध्यम से इस मामले पर अभी ऐसी कोई जानकारी देखने के लिए नहीं मिली है। लेकिन बहुत सारे अभ्यर्थियों के माध्यम से सोशल मीडिया पर इस प्रकार की पोस्ट की जा रही थी कि जो VPO का एग्जाम होगा वो चुनाव के बाद देखने के लिए मिलेगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। Thank you for watching this video.